नमस्कार, आज हम बात करेंगे ब्रेस्ट कैंसर या स्तन कैंसर के बारे में। आप लोग पढ़ रहे होंगे, कुछ लोगों को यह जिज्ञासा भी होती होगी कि ब्रेस्ट कैंसर क्या है। आजकल हर जगह न्यूज़पेपर में सुनने को आ रहा है कि कैंसर बढ़ रहा है, ब्रेस्ट कैंसर भी बढ़ रहा है। 20 साल पहले जो हालत थी, अब उसके कंपैरिजन में कैंसर्स के काफ़ी मरीज़ आ रहे हैं और कैंसर से मृत्यु भी हो सकती है, जिसकी वजह से इससे डर भी लगता है। तो आइए जानते हैं कि ब्रेस्ट कैंसर क्या होता है और इससे कैसे बच सकते हैं या इसे कैसे जल्दी पकड़ सकते हैं। जी हाँ, ब्रेस्ट कैंसर एक ऐसा कैंसर है जो महिलाओं और पुरुषों दोनों में हो सकता है, लेकिन हाँ, यह महिलाओं में ज़्यादा होता है। अब ये जानते हैं कि इसके चिन्ह कैसे होते हैं ताकि इसे हम जल्दी पकड़ सकें। देखिए, ब्रेस्ट कैंसर या कोई भी कैंसर जो होता है वो एक गांठ के रूप में होता है, जिसे हम लंप भी बोलते हैं। यह ब्रेस्ट में एक छोटी गांठ से कैंसर शुरू होता है और ये जो गांठ है, कैंसर की गांठ, वहाँ से ब्रेस्ट में से शुरू होके ये काख में भी जा सकती है और शरीर में बाकी हिस्से में भी फैल सकती है। इसीलिए कहा जाता है कि अगर 20 साल से उम्र ज़्यादा है किसी भी स्त्री की, तो उसे महीने में एक बार ज़रूर अपने ब्रेस्ट का मुआयना या परीक्षण करना चाहिए, जिसकी वजह से अगर कोई भी छोटी सी गांठ हो, चाहे तो वो मटर के साइज़ की हो सकती है या बढ़ के वो नींबू की साइज़ की भी हो सकती है, पकड़ में आ जाए। ब्रेस्ट कैंसर की जो गांठें होती हैं, शुरुआत में उनमें दर्द नहीं होता है, इसीलिए लोग कई बार छोड़ भी देते हैं कि दर्द नहीं है, गांठ है तो क्या करें, और कई बार तो स्त्रियों में शर्म भी होती है, इसलिए भी वो डॉक्टर के पास नहीं जाती हैं। लेकिन हाँ, अगर आपको ब्रेस्ट में छूने में कोई भी गांठ पता चल रही हो तो आप तुरंत डॉक्टर के पास जाएं। ब्रेस्ट में एक गांठ भी हो सकती है और कई गांठें भी हो सकती हैं। इसके अलावा काख में भी गांठें हो सकती हैं। इसके गांठ के अलावा और क्या-क्या चिन्ह हो सकते हैं ब्रेस्ट कैंसर के? nipple से डिस्चार्ज हो सकता है। nipple से डिस्चार्ज कई बार औरतों को ऐसे भी होता है, लेकिन अगर डिस्चार्ज में खून आता रहे तब वह एक ब्रेस्ट कैंसर का लक्षण हो सकता है। इसके अलावा ब्रेस्ट कैंसर के चिन्हों में अगर किसी भी एक ब्रेस्ट या स्तन का साइज़ बढ़ने लगे और उसमें से अगर सूजन या बहुत ज़्यादा दर्द होने लगे या ऐसा लगे कि हाँ कई बार फोड़े हो रहे हैं जो कि बार-बार निकल रहे हैं, एंटीबायोटिक का कोर्स दे रहे हैं, ठीक नहीं हो रहे हैं, तो यह भी कैंसर की तरफ इशारा कर सकते हैं। फिर अगर ब्रेस्ट कैंसर ब्रेस्ट में सीमित है तो गांठें हो सकती हैं, पर यह शरीर के बाकी हिस्से में भी फैल सकता है। अगर ये बाकी हिस्से में फैल जाए तो उससे भूख लगना हो जाता है कि कम हो जाए और उसके में कमज़ोरी आ सकती है और इसकी वजह से वज़न भी कम हो सकता है। तो हमेशा सबसे ज़रूरी बात यह है कि महीने में एक बार ज़रूर अपने ब्रेस्ट का मुआयना करें, गांठ को देखें, अगर कोई भी गांठ बन रही है तो वो ब्रेस्ट कैंसर हो सकती है।
एक जो और ज़रूरी बात है जानने वाली कि गांठ बहुत सारी वजहों से होती है। बहुत सारी गांठें ऐसी होती हैं जो कैंसर नहीं होती हैं, तो इसीलिए अगर गांठ पता भी चल रही है तो डरने की ज़रूरत नहीं है, जागरूक बनने की ज़रूरत है। आप डॉक्टर के पास जाइए और ज़रूर जांच करवाइए कि जो गांठ हो रही है वह ब्रेस्ट कैंसर की गांठ है या किसी और वजह से हो रही है।
यदि आप इस तरह ही हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें ये channel the health care today और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
हर दस गांठों में से आठ गांठें कैंसर की नहीं होती हैं, तो इसीलिए आपको बहुत डरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ, उसे निगलेक्ट मत करिए। देखिए, ये तो चिन्ह हो गए। अब इसके अलावा ये जानते हैं कि और कैसे हम ब्रेस्ट कैंसर को जल्दी पकड़ सकते हैं। एक तो मैंने ये बताया कि हाँ, जागरूकता लाइए, ब्रेस्ट का अपना एग्जामिनेशन सीखिए, जिससे कि आप यह पकड़ सकते हैं कि कैंसर जल्दी अगर है, शुरुआती अवस्था में है, तो हमने उसका जो जांचें की और हमने उसको जड़ से ख़त्म कर दिया, उसका इलाज कर लिया। इसके अलावा हम ब्रेस्ट कैंसर की स्क्रीनिंग भी कर सकते हैं। स्क्रीनिंग का मतलब ये है कि छोटी-छोटी गांठें, जैसे कि एक सेंटीमीटर से छोटी गांठ, 0.5 सेंटीमीटर की गांठें जो हैं, जो कि छूने से भी पता नहीं चलती, किसी ऐसी जांच में पकड़ में आ जाए। जितनी छोटी छोटी कैंसर की गांठ होगी उतना जल्दी उसका इलाज हो जाएगा। तो मैमोग्राम नाम की एक जो वो है, एक जांच होती है। मैमोग्राम जो है एक एक्सरे जैसी टेक्निक है। आज ये हर छोटे बड़े अस्पताल में यह सुविधा उपलब्ध है। अगर आपकी उम्र या आपके घर में कोई ऐसी स्त्री है जिनकी उम्र 50 साल से ज़्यादा है, तो ऐसे किसी स्त्री को आप मैमोग्राम का परीक्षण जो है करवाना चाहिए। ये एक साल में या दो साल में एक बार ज़रूर करवाएं। मैमोग्राम में छोटी-छोटी गांठें पता चल जाती हैं, जिनका समय रहते ऑपरेशन हो जाता है और बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाती है। अब ये भी जानते हैं कि ब्रेस्ट कैंसर से कैसे बच सकते हैं। सबसे अच्छी बात तो यही है कि कैंसर हो ही ना। देखिए, जो सबसे ज़रूरी बात है, जो सबसे ज़रूरी चीज़ है, वह यह है कि आप एक स्वस्थ जीवन शैली अपनाएं। हमारा जो खान-पान है और जो हमारे रहने का और चलने का जो तरीका है, जो एक्सरसाइज हम करते हैं, इन सब बातों से कैंसर के रिस्क पे बहुत फ़र्क पड़ता है। अगर हम खाने में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स लें, फ्रूट्स लें, वेजिटेबल्स लें, तो इससे कैंसर होने का रिस्क अपने आप कम हो जाता है। जितनी भी हरी भरी आपकी खाने की प्लेट होगी, कैंसर का रिस्क उतना कम हो जाता है। और यह केवल ब्रेस्ट कैंसर का ही नहीं, हर तरह के कैंसर के रिस्क को कम करता है। एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। कितना एक्सरसाइज करें, जितना ज़्यादा कर सकते हैं उतना करें, पर कम से कम अगर हफ्ते में आप पाँच दिन भी आधे घंटे की वॉकिंग कर सकते हैं, जॉगिंग कर सकते हैं, तो वह भी कैंसर के रिस्क को कम करती है।
अगर आप शराब का सेवन करते हैं तो आपको शराब का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि शराब की वजह से भी Breast Cancer बढ़ता है। और इसके अलावा अगर आप खाने में मीट लेते हैं तो जैसे कि रेड मीट है, इससे भी कैंसर का रिस्क बढ़ता है, तो रेड मीट भी नहीं लेना चाहिए। एक और जो सबसे ज़रूरी बात है और जो शायद बहुत कम लोगों को पता है, अगर आप जो डिनर का टाइम है आपका, वो अगर आप जल्दी डिनर लेते हैं, जैसे कि आठ बजे या उससे पहले, तब ये भी कैंसर का रिस्क कम करती है। तो यह बात जानना ज़रूरी है कि क्या खाना चाहिए, लेकिन ये बात भी जानना ज़रूरी है कि कब खाना चाहिए। इन दोनों बातों से कैंसर का रिस्क कम किया जा सकता है। तो जागरूक बनिए और स्वस्थ रहिए, कैंसर से बचिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि हम ऐसे ही आपको कैंसर से जुड़ी हुई नई-नई जानकारियों से अवगत कराते रहें।